कल देर शाम को गुजरात सरकार का वो हलफ नामा सर्व विधित हुआ जो की बिलकिस वानों के 11 बलातकारियों की रिहाई पर सुप्रीम कोर्ट ने उनसे जवाब मंगए और उसके मेंसे अब ये साफ हो गया है कि ये 11 बलातकारियों की रिहाई उसी दिन जस दिन प्रधानमंत लालकिले की प्राचीर से महिला सुलक्षा की बात करते हैं अमिच शाह की स्विक्रती से भी थी ग्रह मंत्राले ने 28 जून की आयू ही गुजरात सरकार की एप्लिकेशन को 10 जुलाई को दो हफते के अंदर फटाफट स्विक्रत किया कि हाँ 11 बलातकारी रिहा हो सकते हैं वो उसके परिवार के साथ सदस्यों की निर्मंबत्या करी वो 11 बलातकारी नरेंदर बोदी के ग्रह मंत्री अमिच शाह की स्विक्रती से रिहा हो हैं सवाल बहुत सारे हैं सबसे पहला सवाल तो यह है कि जिस देश में ग्रह मंत्राले की कुरसी पर कभी सरदार पटे नह पुर जर्मियों के साथ खड़े रहने वालों का गिरो अजय मिच्र टेनी भी बने हुए हैं अमिच शाह भी बने हुए हैं उसके बाद एक बड़ा सवाल यह उठता है कि इसकी खिलाफत इस रिहाई की खिलाफत CBI ने उस स्पेशल कोट ने जिसने इनको दोशी पाया था और वह लोगों ने कहा ये एक बहुत ही संगील जुर्म है महिलाओं और बच्चों को भी नहीं बख्षा गया था उनको बिलकुल नहीं रिहा करना जाना चाहिए उसके बाद भी गुजरात की सरकार में अमिच शाह की हरी जंडी और स्विकृति के बाद उनको रिहा कि यह लोग आज सवाल है मौन का, आज सवाल है प्रधानमंत्री के मौन का, आज सवाल है अरविंद केजरीवाल के मौन का, आप तो कभी कुछ नहीं बहुते हैं केजरीवाल जी, बार बार गुजरात जा रहे हैं, अभी भी चुपरेएगा, आज भी कुछ नहीं बोलिएगा, अब तो को खुश रख के अब चुनाओं लड़े जाएंगे और अगर ऐसा है तो प्रधान मंत्री लाल किले की प्राचीर से आइंदा महिला सम्मान और महिला सुरक्षा की बात मत कीजिएगा और अगर वाकई में आपके शब्दों में लेश मात्र भी सच था तो निकाल फेकी अमित जिन्हों ने स्विक्रती दो हफ़ते के अंदर इन ग्यारा बलातकारियों की रिहाई की दी